जैजनें दर्शकों जैन फोकस के इस विशेश कारिक्रम में आपका स्वागत है दोस्तों जैसा आप सभी को पता है सम्मेद शिकर जो हमारे लिए एक बहुत ही पावन पवित्र तीर छेत्र है सम्मेद शिकर जो प्रतेक जैन विक्ति की तीर थियात्रा के लिए जाने का एक स्थान है सम्मेद शिकर जहांसे 24 में से 20 तीर धंकर मोश गए है ऐसी पावन भूमी कौन उस भूमी के दर्शन नहीं करना चाहता है हर व्यक्ति के मन में उस तीर छेत्र पर जाकर आनंद के साथ तफ और प्रार्थना करने का मन करता है बरसों से ऐसा होता रहा है लेकिन अभी अचानक साथियों हम सब ने एक आवास पूरे देश में सुनाई पड़ गई है कि सम्मेश शिकर खत्रे पर है पूरे देश में हुआ है सम्मेश शिकर में हम यह जानने की कोशिश कर रहे हैं और इस इस जानने के लिए हमने अपने स्टूडियो में आज विशेश एक पैनल बुलाया है और कई गेस्ट भी हमने बुलाने का प्रयास्किया है जो हमारे साथ जुडेंगे इस वक्त हमारे स्टूडियो में जो हमारे साथ पैनल में विशेस गेस्ट हैं सबसे पहले मैं उनसे आपको मिलवाना चाहता हूँ मैं मिलवाना चाहूंगा श्रीमान राजकुमार जी जैन साथ जैजने राजकुमार जी श्री राजकुमार जी श्वेतांबर मूर्ती पूजक श्री संग आगरा के अध्यक्ष हैं आगरा विकास मंच एक बहुत बड़ी समास सेवा की संस्ता है उसके भी अध्यक्ष हैं इसी के साथ हमारे पैनल में आज एक बहुत बड़ी राश्ट्रे हस्ति हमारे साथ हैं भारत वर्षिय दिगंबर जैन तीर्चेतर कमेटी के राश्ट्रे अध्यक्ष भी है और प्रमु स्वागत है आदर्नी प्रदीप जी इस स्टूडियो में और साथ ही में आज के इस पैनल में हमारे साथ जुड़े हुए हैं आगरा की प्रमुक संस्ता जिसमें पैंतीस सो से ज्यादा चात्र पढ़ते हैं इंटर कॉलेज शिरी दिगंबर जैन शिक्षा समती जिसको संचा तो इस पैनल के माद्यम से अपन कोशिच करेंगे इस विशे को समझने की होता क्या है जब इस विशे के बारे में हम बाचीत करते हैं हर कोई के मन में डर है हमारा सम्मेश शिकर खत्रे में है लेकिन आखिर क्या खत्रा है इस सम्मेश शिकर पर क्या दिक्कते हैं ऐसा क्या आनपड़ा है कि जैन समाज शांती प्रिये जैन समाज को आंदोलन के रास्ते आना पड़ा है ऐसा क्या आनपड़ा है कि जैन समाज को स्थान स्थान पर रेली और धरने करने पड़ने आई इस विशे को थोड़ा बहुत समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले हमारे आदरनी श्रीप प्रदीब जी मैं आप से जानना चाहूंगा आखिर इतना वहाप हो क्यों हुई यह ऐसा क्या बात आई जो जहन समाज घबरा गई है हमारे दर्शकों को थोड़ा से बताईएगा मनुझ जी आज ये सम्मे शिकर का विशय पूरे भारत वर्श के अंदर एक जुलंत विशय बना हुआ है पूरे भारत वर्श की ही नहीं विश्व में भी जहां पर जैन समाज है वो सभी इस विशय को लेकर चिंतित है और आंदोलित भी है जगे जगे पर अंदोलन हो रहे हैं जगे जगे पर भूक अरताले हो रही है और अपने इस तर पर सांति पूर तरीके से पूरी जैन समाज पूरे भारत वर्श के अंदर अपने प्रतवेदन दे रही है जिलादिकारी को दे रही है और राश्टपती को दे रही है राश्टपती के नाम संभोज़त करके दे रही है विभिन मंत्रियों को भी दे रही है अब इस विष्यह पर सबसे परमुक बात ये है कि ये क्यों हो गवा जी राजिस सरकार ने और केंश सरकार ने राजिस सरकार ने रेक्मेंट किया कि भई इसको। Income नहीं सुरूर हो तो इस को रिक्मेंडेशन पर जहालकन सरकार की रिक्मेंडेशं हुई और कहने सरकार नहीं इसको गजटनोटिफिकेशन कर दिया. संसितिव जॉन ECJ घो violently किया गया और ECJ घोوفन करने के साथ-साथ इसके अंदर जितने भी चीजें बानुडेशन थे वो लगाए गई हमें प्रमुख समस्या जो आ रही है वो परेंटक छेत्र गोशित करने की आ रही है उसके कारण पूरे भारत वर्ष की जेन समझ अंदो देते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आदेनी प्रिदीप जी परेंटक छेत्र गोशित कर दिया है और एसी जेड एको सेंसिटिव जोन में इसको लिया गया है जितें जी मैं इसको और खुलासा करना चाहूंगा सिर्फ इतनी सी बात पर ऐसा क्या दिक्कते आने लगी मनों जी यह संबे सिकर जी का जो तीर शेत्र है जैनियों का वड़ा पावन तीर शेत्र है यहां हमारे चौवीस में से बीच तीठंकर मोक्ष गए और प्रतेक व्यक्ति वहां जाना चाहता है एक वहामना है कि एक वार बंद है जो कोई ताइं नरक पसगत नहीं हुए वाह बिलक्त एसे तीर स्मजरा का वहां पर जो है मचली पालन की वह अन्मती देने जा रही है परिटन च्छेत्र करने से जो अन्य धर्मावलंबी है वह जूते चपल पहन करके हमारे पविट तीर च्छेत्र पर जाएंगे जब कि हमारे यहां कोई भी धर्म धर्मावलंबी जूते चपल पहन करक की आप देखें किसी भी धर्म के मंदिर में जूते चपल पैन के जाना एलाओ नहीं है विरोध निये के और लोग क्यों पहुंचते हैं हमारे आहितन में कोई भी आ सकता है परन्त वह कम से कम जयन सिद्धानतों को मान करके आ है कि जैसे हम लोग जूते चपल नहीं पहनते हैं हमारा निवेदन सरकार्च यह है कि सरकार से जैन समाज ने कभी कुछ नहीं मागा इस सरकार को बनाने में भी जैन समाज का बहुत बढ़ा योग दाना है आप सोचिए कि सबसे बड़ा कश्ट जहन समाज को यह है पूरे देश में जो आंदूलन हो रहे हैं उसका मुखे कारण यही है कि जिस सरकार को हमने बनाया इसलिए बनाया कि वह हमारी रक्षा करेगी यह हमारे धर्मायतनों की रक्षा करेगी परंत आज उसी के द्वारा हमा कोन में सरकार क्रसी इतना कहना चाहूँल आपके माध्यम से इस के माध्यम से कि ऐसा नहों कि जिस वारती जनता प्रेंटी को चैय net समाच आग मंद करके सपोर्ट करके सरकार बनाने में सहयोग करता है वह भावना कहीं नफरत में बजल जाए इसलिए समय रहते हुए उन्हें इसको बापस लेना चाहिए और हमारे इस पावन तीर चेत्र को धर्म तीर चेत्र घोचत करना चाहिए जिससे चेहन समाज में जो बिलकुल बिलकुल जितेन जी आपने बहुत अच्छी बात कहीं मैं आपके पास फिर से भी आउँगा लेकिन दर्शकों यह महतपूर बात कहने की जो सुनने की आज डॉक्टर जितेन जीन ने हमसे का जैन समाज देने वाली समाज रही है कभी भी राष्ट्र या पदा खड़ी हुई है उसको बनाने में भी जैन समाज का बहुत बड़ा सपोर्ट है चलिए इसी बात को और आगे हम समझेंगे हमारे साथ राजकुमार जी है राजकुमार जी आप इस विशे को किस तरह से देखते हैं और क्या कहना चाहेंगे कि मनोजी प्रेथम तो मैं जेन फोकस चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं जी जी धन्यवाद जो जेन धर्म अन्वाईयों पर सम्मेश्सिकत तीर्थ को लेकर को लेके उससे बहुत आहत है तो मैं जैन फोकर चैनल को बहुत-बहुत अन्मोदना के साथ धन्यवाद करता हूं कि हमें अपनी बात रखने का आपने अपसर परदान किया जहां तक अभी सम्मेश्थिकर तीर्थ का बिसे मेरे से पूर्मत होना बक्ताओं ने बहुत अच्छे तरीके समझाने का प्रियास किया है, सम्मेश्थिकर तीर्थ हमारे 24 तीर्थनकर परमात्माओं मैंसे 20 तीर्थनकर परमात्माओं एवं करोणों साधू साथिवी भगवनों की मोकचिस्तली ए और हमारे सभी परमात्मा माहवीर के अन्याईयों जैन धरम के अनिवाईयों के लिए वह तीर्थ बहुत बड़ा आस्ता का प्रतीक है यदि आज हम यह कहें कि वह हमारे लिए जीवन मरण का बिसे है तो मैंसे अतिस्योक्ती नहीं समझूँगा इतने बड़े तीर्थ इस्तल जहांकि हर जैन अनियाई अपने को जाकर चर्थार्त हो जाता है उस इस्तल की अपवित्रता का करने का प्रयास निंदनी है प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार ने जिस प्रकार से उसको परिटक इस्तल गोसित किया क्या वो परिटक स्तल है। वै एक जैन धर्म का सबसे बड़ा आस्ता का प्रितीक है। उसको इस तरह से परिटक स्तल करके उस पवित्र भूमी को समाप्त करने का प्रियास करना आतीनिन्दनी है। मैं केंद्र राज सरकार दोनों से आग्रे करता हूँ, अतीसीर इसे परिटक स्तिली से अटा कर, तीरत स्तिली गोसित की जाए, जिससे जैन धर्म अनियाईयों की भावनाओं को कुट्रा गातना हो, मैं आगा भी करना चाहता हूँ, राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों को हम अल्व संक्या हैं एक परसेंट आदा परसेंट जो भी है हमारी जन संक्या पर आज हम देश की GDP का 30% इस्सा GDP को पहुचाते हैं चाहे ब्यापार के माद्यम से, चाहे चेरिटी के माद्यम से, चाहे डायरेक्ट और इंडायरेक्ट टेक्स से तो जो समाज इस लेविल पर है कि आज देश को जब विश्व गुरू की तरव ले जाने का केंद सरकार प्रयास कर रही है वे समाज उसमें किता बड़ा भागीदार है उसकी भावनाओं को इस तरह से आहात करना बहुत निंदनी है मैं पने आगरे करूँगा केंद और राज सरकार दोनों से कि अती सीर इस स्तल को परिटन स्तल से निकाल कर और तीर सिस्तली गोसित करें जिससे जैन समाज आहिंसक समाज है उसने अपनी बात को अभी भी जिस प्रकार से देश के भिवे निस्तों है सांती पूर्ण अंदोलन मौन से रखा है मैं फिर आगया करूँगा कि मौन और सांती का जब सबर तूटता है तो फिर उसके परणाम बहुत अच्छे नहीं होते हैं हम आहिंसक हैं आहिंसक रहेंगे पर सरकार हमारी इन भावनाओं को समझे जैजिनिद बिलकुल राजकुमार जी आपकी भावना मैं भी समझ रहा हूं और यह आक्रोश आपके व्यक्तत्व से निकल रहा है वो पूरी जैन समाज का आक्रोश है और इस वक्त प्रत्यक्वेक्ति जैसा आप सोच रहे हैं वही आप हर कोई कह रहा है जैन समाज देने वाली समाज जैसे पिछले वक्ताओं ने भी कही और जैन समाज GDP में भी अपना सहोग करने वाली समाज है और उस समाज के साथ ऐसा हो रहा है यह बिलकुल गलत है सवएम में भी सोता नहीं रहे हैं मैं देख रहा था यह सद्व को अधि सूचना बनाई गई थी और यह आठ नो महीने तक रही और दोव अगस्त दो हजारुनीज को यह पारत हुई यानि 8-10 महीने तक ही अधिसूचना आप लोगों की जानकारी के लिए डाली रही फिर इसके बाद 2019 में पारित भी हो गई और आज 2022 में आकर हमारी जैन समाच जाग रही है आखिर क्या कारण है क्या क्या इसके पीछे बहुत अच्छी बात आपने बताई कोई भी अधिसूचना कोई भी गजट नोटिफिकेशन जब जारी होता है तो उसका बाकाइदा आपतियां मांगी जाती हैं आपतियों के निस्तारान के पच्चात उस पर निड़ने लिये जाता है ये बिल्कुर सही बात है लेकिन ये सब कारवाई कभी कभी सरकारें इस परकार से कर लेती हैं कि जन साधरान की जानकारी में वो आई नहीं पाती हैं और जन साधरान या समतियां या हमारी जो इस परवत को देखने वाली और इसका देखवाल करने वाली तीछित कमेटी और अन्य संस्ता हैं उनको जानकारी में ही नहीं आई पहली बात तो जी अरसन अठारे में तयार हुआ जरूर इसका आपत्नीय मांगी गई होंगी लेकिन साथ जने के रूप से किसी को मालिम नहीं पड़ा इसके बाद नोटिफिकेशन जारी हो गया गजट में भी आगया गजट हो गया गजट होने के बाद भी नहीं मालिम पड़ा इस परकार से हो सकता है कुछ लापरवाई क्योंकि समाजिक संस्ता यह समाजिक संस्ताओं की भी रही हो लेकिन 19 के बाद अभी ये हमारे संस्ताओं की नॉलेज में जब आई और इस पर सुख बुगाट शुरू हुई अभी 6 महीने पहले से तो 6 महीने से लगातार इस विषय पर चर्चाएं चलना ही थी कि इस पर कार से किया जाए और 2-3 महीने से सारे देश के अंदर इस पर विशेश आकरोज पैदा हो गया और चुकि असल में क्या है सम्मीश सकर जैन समाज की आत्मा है उसका कण कण पवित्र है ऐसा नहीं है कि हमारी 20 टौकें जो हैं वो ही हमारी हैं वो हमारी पवित्र हैं, बाकी परवत की पवित्रता हमारे लिए पवित्र नहीं है, ऐसा नहीं है, हमारा तो करोणों करोणों वहां से मुनी जो है मोच गए हैं, निर्वान को प्राप्त हुए हैं, बीस तीर्थन कर गए हैं, तो हमारे लिए तो वहां की परते एक इंच भूमी पवित है इंच इंच भूमी पवित्थ है तो सम्मेश सिखर जी का की पवित्रता पे किसी भी प्रकार से पूरे भारत का जैन समाज कोई भी बरदास नहीं करेगा कि पर किसी भी प्रकार की मैं बीच में रोकूंगा अधरी प्रदीप जी हमारे बीच में कॉलर जोड़ना इस वक्त शायद गुडायतन के कार्याद्यक्ष्री MP जेहन साहब हमारे साथ लाइन में मेरी आवास पहुंच रही है पहुंच रही है जैजनेंद MP जेहन साब जी जैजनेंद इस समय मेरे साथ श्रीमान प्रदीप जैन जी PNC साथ में बैठे हुए हैं और हम लोग जो विशह पूरे देश में इस समय जुलन्त है उस पर बात कर रहे हैं यह आज जो स्तिती होती जा रही है चारों तरफ अंदोलन है आप इस मेशे पर क्या कुछ कहना चाहेंगे देखे साथ सित्थ है और उस पर हमारा अधिकार और कहने की बात ही नहीं है और तो है यह अधिकार जो जी बिल्कुर मेरा मानने है कि हमें मांगने की जोती नी पर नी चाहिए इतना तो सरकार में उन लोगों को थोड़ा अकल आनी चाहिए सरकार में जो की पताजिकारी बेठे हैं कहीं भी बेठे हैं जाए दिल्ली में बेठे हैं राटी में बेठे हैं इसमें विशे यह भी है कि मनोजी के परियाशे हमें चफलता मिलेगी या परदीब जी के परियाशे सबसे मिलेगी इस ताइम हमें किसी भी तरह सबसे मिनने चगिए और दोने शरकारों को मिलके हमें यह बाद्जे ठरना चाहिए पूर्ण उम्मीद है कि बहुत जल्दी बहुत जल्दी हमारे इत्मन फेसला आएगा और मैं खुद मुक्यमंत्री से मिला था उननी सारिक तो एक डेजिए जी जी एंसी जैन साब यही मैं जानना चाहा रहा था क्योंकि आपका ट्रस्ट वहीं पर विद्धमान है गुडायतन ट्रस्ट यू आर दर नियरेस्ट परसन जो सही जानकारी रखते हैं उस विशे को और मैं समझता हूं पूरा देश इस समय सुन रहा है आपको मुनीश्री परमानसाकर महराज में है की ऐससा नहीं है के वह और हुझिन वह सिर्ट करने दो Pi तर है नहीं है को अब करनेट नहीं है है लेकिन वहांसे ह caliber समन्ध बात करने मैं इनिस्थे हैं नहीं लोड और हमारी जो कार्य परणाली लोग नहीं है लेकिन केसे यहां बहुत बहुत धन्यवाद एंसी जैन साब मुझे लगता है आप जिस कॉंफिडेंस से बात कर रहे हमें कुछ ना कुछ अच्छे रिजल्ट मिलेंगे पूझ गुर्देव का आशिरवाद आप पर है और हम सब पर भी है बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर जितेन जी आपने सुना अभी गुलायतन क्योंकि वहीं सम्मेश शिकर पर है और सब कुछ है मैं एक विशह जानना चाहूंगा अभी प्रदीव भाई साब कह रहे थे विशह पर कि सरकारी प्रक्रिया होती है और निश्चत तोर पर कहीं न कहीं सरकार्न की डिल रह तो क्या इसमें राजणतिक भू नहीं आती है राजणतिक भू भी है मनुजी जो एक नॉर्म सोता है किसी विश्चत को पारिट करने के लिए उनका पाल़ा नहीं हुआ उसको समाचार पत्र में बेज करके आपत्ति मागी जाती है किसी स्माचार पत्र में इसको पब्लिश नहीं किया गया। एक वहाँ पर नोटिस बोर्ड लगाए जाता है। वो नोटिस बोर्ड भी नहीं लगाये गया। तो यह गुप्चुब तरीके से किसी साज़ी ज्थ के बात उश्चे- तोड़शे द्वाजार-थारे में वहाँ पर भारतिय यंता पार्टी पार्टी इसक है। ने बहुत अच्छी बात के अपको रूपूंगा अपने बोल दिया और मैं एक नाम जरूर लोगा सातियों जिसका नाम अगर हम अंग्रेजी में वर्ड बोले कि विसिल ब्लोर जो एक प्राब्लम को बताता है। और वो विसिल ब्लोवर इस केस में मैं समझता हूँ विश्विय जैन संगटन नाम की संस्ता है जिसने इस विशे को सामने लाकर हम सबके बीच में रखा। शायद ये बात हमें एडमिट अप कर लेनी चाहिए अपनी सब की इगोज कर गए और उन्होंने जो दो तीन बातें बहुत कड़ी कही है मैं वो पैनल से डिसकस करूँगा एक जो कॉमन बात आप तीनों ने कही कि परेटन छेतर में हमें नहीं रखना है इसको यह आपकी आप पवंजी गोधा हमारे साथ जोड़ गए पवंजी जैजनेंद्र पवंजी इस विशेपर आप बहुत कुछ कारे कर रहे हैं मुझे मालूम है और आपकी रातों की नीद इस समय उड़ी हुई है यह भी मुझे मालूम है और हम इसी चैनल के माद्यम से दर्शकों को बताना चाहते हैं कि पवंजी गोधा दिल्ली इस समय क्या कर रहे हैं इस विशेपर थोड़ा सा बताईएगा हम सब बहुत चिंतित हैं सम्मेच शिकर के विशेपर यह बोलिये पारशनात वगवान ने की जह मेरे ख्याल में अपन लोग रास्ते से बठक रहे हैं जी तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि जो अपन कर रहे हैं जी यह कोई आवाज उपर तक नहीं जा रही है जी मेरा निवेदन है जैसे अपने असोग वैसाब हैं कुछ बड़े लोगों को मेरान में आना पड़ेगा जी अभी क्या है कि मेरे को ऐसा लग रहा है जो अपन कर रहे हैं मैनत वो आदी मैनत अपनी बेकार हो रही है जी जी इसमें एप्रोच सही है बड़ी एप्रोच होनी चाहिए हम जारकन गए दियान्स आपके बास बैठे पंदरा मिनिट बैठे चाहिपी इनवर्बर की बाते करी पर जिस ट्रेक पर हमको आना चीहता नहीं आए जिली में भी जिस मिनिस्टर से मिले उतने दसमेट विडा लिया हाँ यहाँ आप कर रहे हैं बीजेपी वाले कहते हैं हमें पता ही नहीं है तो मेरे कर लगता है कही कि अपने लगता है जब पुद्धी जी यह अपने अमिश्हाजी और नहीं भी संगी जब तक इन तीन आबिए चाहिएсь आपन कपनू आहीं मिलेंगे जब वह वालाма पैसा बेस्ट कर रहे हैं समाज का कोई मतलब नहीं है इसकी कोई वैल्यू नहीं नजर आ रही है अभी वियर चाकर जी जगाई एक बहुत बढ़िया काम किया इसे पहले अमेकान चाकर जी महाराज ने किया तो थोड़ी टोर श हम यही कोश्ष कर रहे है इतना से कॉश्य जाया यही कोशिश कर रहें और अभी हमारे साथ आपकी बात पूरी सुन रहे हैं प्र दीब जी प्रमुक विक्तित में वह इसालिस ही नहीं क्या है इसे लिए मैं प्रदीप साप आप उनको जवव दीजेगा आवाय आ रही है आपकी बहुत अच्छी है बहुत बिल्कुल सही आपने बात को उठाया है बिल्कुल सही मुद्दा है और हो सकता है कि हम थोड़ा सा इस वकत राष्टे से बथक रहे हैं लेकिन जो है यह जो इस वकत तो पूरे भारत के अंदर जनांदुलन ख़़ा हो गया है भाई बिलकुल हो गया सर अब करना किसको है किस मिनिश्टी को करना है जारकंड सरकार को करना है कैन सरकार को करना है सरकार में हम 15 मिनिट टक सरर यंजी के बास मिले खर्वदी के बास बैठे रहे हम उन्हों को केवल बहाना रहा है अच्छा अन्छे की सरकार ने या ज्याते जारी किया वही इसको लागू कर रहे हैं उन्होंने हमको कहा कि आप जड़कों काटो पेड़ के पत्तियों कोमत काटो आप जड़कों काट नहीं है आप पंदरा अजार नोग आप लोगों को पता था इससे पहले का पूरा प्रकारण को पता था पर कहीं न कहीं अपने को यह बड़े वाली लोग भटका रहे हैं जब तक इसमें अपने मोदी जी या या राजना सिंग्जी और यादव जी तो अपने को समझते की बेकूप लोग हैं वो तो बात भी इस तरह तमीज से नहीं करते जब भी कहें जब इस तरह बात करता है कि आप पूछ भी मत पावन जी चलिए एक बात तो हुई कि आपका कहना बहुत हाई लेवल के कमेटी से ब मेरे साथ में श्वितांबर मूर्ति पूजक संग के प्रमुक पदातिकारी भी यहां बैठे हुए है अब सबस्या यह आ रही है कि हम में से बात कोन करेगा क्या क्या एक विश्व जैन संगिठन बात करेगा नहीं बिल्कुल नहीं करेगा तीर-चेत्र कमेटी को आगे आना अफना बॉग नहीं करदें ए अर आदमी बहुत मैंसी बिल्कुल जाकाना पड़े और तुनारा तीन तीन बार और एक कारिक्रम करना पड़ेगा बड़े स्तर पर राजकुमार जी साब ये आप सुन रहे थे पवंजी गोधा है दिली के अच्छे समासेवक है और लाफी मेहनत कर रहे थे और इन्हों ने राची में भी बार-बार जाकर और यहां पर दिली में भी सबसे बात करी और यह जो बात है मैं जो बात आपको कह रहा हूं एक संगठन है विश्व जैन संगठन दिली में जिसको मैं कह रहा था विसल ब्लूर हकीकत है कि इस मुद्दे पर ध्यान उसी संगठन ने हमको दिलाया ना तो कोई राश्ट्रियस तर्की श्वेतांबर समाज की समिती ना हमारे यहां पर हम अलग अलग सोर्स से जा रहे हैं कभी राज़कुमार जी गा रहे है कभी मनुच्चुमार जी जा रहे है कभी प्रदीव जी जा रहे है इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से हम इसको सॉल्व करें, सरकार से बात करनी है अब हमें, यह विश्य सरकार का ज्यादा है मनोजी बिल्कुल आपने सही का, और अभी गोदा जी ने जो बात रखी, वो बिल्कुल सौ परसेंट, सटी को सत्य है अंधोलन हो रहा है सांतिपूर तरीके से चल रहा है, पर जिवी निश्यत है, भटका हुआ है इस भटकाप से हम इस आंधोलन पर और अपने तीर्थ का बचाप नहीं कर पाएंगे हम सब को एक बैंशतले होके एक तरीके से और इस अंधोलन में आगय बढ़ना होगा मेरा स्वितंबर जैन समाज हो या दिगंबर जैन समाज हो या अन्य समाज जो परमात्मा महाबीर के अनिवाई है उन सभी से आग रहे है कि आप एक बैनर बनाके राश्टी एस्तर पर जो भी राश्टी एस्तर के स्वितंबर जैन समाज के हमारे अग्रणी है दिगंबर जैन होगी वह केबल हमारे पवित्र तीरत सिरी समय से करके बचाब और उस पर जिस प्रकार से परेटक इस्तल काствен या जिस प्रकार से भी हमारी वावनाओं को आहात किया जा रहाएं कुट्रा गात किया जा रहा है उसको हम रोख पाने में समर्त होंगे यह बिलकुत सही है कि यह विसेहव राश्टिय इस्तर परी जाकर पूर्ण हो पाएगा जिस प्रकार से हम सहर में या बड़े सहरों में अंदोलन कर रहे हैं वह केवल बास्तब में एक दिखावा मात रोके रह जाएगा ना केंदर सरकार पर ना अपने सांसदों को भी सुन रहे हैं बारती जनता पाली के केंद्री नेताओं को भी सुन रहे हैं और अभी हमने जारकंड के मुखमंत्री जी से यह से गोदा जी मिले उनके पेसे मैं भी सुना मैं पने आगरे करूंगा कि हमारा सब का प्रयास होना चीए कि हमारी राश्ट जी मैं आपके पास आ रहा हूँ बात बीच में आपके से मैंने क्योंकि कॉलर आ गए थे यहां पर यह तो बात हम सब मानने लगे पहली चीज यह शीर्ष नेत्रत से बात करना है यह बात निश्चत है और शीर्ष नेत्रत से कौन बात करेगा राजकुमार जी कह रहे हमारी पर क्योंकि एक एंकर के रूप से हूं मैं सब की तरफ से बैठा हूं तो मैं उस संगटन जो विसल ब्लोवर है विश्व जैन संगटन जिन्हों ने इस बात को रास्ता खोला और राजकुमार जी ने कहा भी अपनी बात में कि उन्हें भी साथ लेकर हमें चलना चाहिए इस पूर्ड भूम का मैर्द पूर्ड बात उन्होंने करी देश के अंदर और समाज के हित्में उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है उनका बहुत-बहुत धन्दाबाद जितने भी संगटन हैं दूसरी बात जब आप सीर्ष्णित्रत्र से बात करेंगे तो जैन विशल विवार रहें वह विशिल वुसल बीलोव भी और सीज्रत की चींव कमेटी बनेगे उस कमेटी में सांढ नहीं आप यह पहली चीज शीर सनेत्रत से शीर सनेत्रत ही बात करेगा यह हमारा पूरा पैनल एडमिट कर रहा है और अभी जितने भी करेगी बात हमारे साथ ही हमारे साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉलर लाइन पर जुड़ना है और श्रीमान अच्छे पत्रकार है और और शाकार के उपर इनकी कलम अक्सर चलती रहती है आदर यह बगडा जी मेरी आवास सुन रहे हैं आप जैजिने बगडा जी हमारे पैनल को आप देखी रहे होंगे और इस विशेपर आप भी बहुत कुछ कह रहे हैं कर रहे हैं लेकिन आज अपने दर्शकों के बीच हम यहां पर आपको बुलाए हैं क्या कहना चाहेंगे सम्वेट शिकर के विशेपर अंदोलन के विशेपर आदरनी बगड़ा जी का जो बुद्धा है बहुत जैन समाथ के लिए सम्वेदन सिल मुद्धा है इसके अंदर हमें जोस के साथ में वोस्ती बहुत बड़ी आवश्यक्ता है जी जो आंदोलन का रूप अभी ले रहा है मैं समस्ताओं की यह गलत तिसा में जा रहा है तो कि बिना इंजिन की गाड़ी की तरह हम इस अंदोलन को आगे बढ़ा रहे है जी तो देश के कहीं दिखाई नहीं दे रहा है और आज जो परसनात शिकर जी की इस्टिती हुई है जी वहाँ पर जेन और जेन का बंदूओं के बीच में मार्क पीट हुई है बाजार क्ली शिकर्चित णिर्गने लगे है कि सिकर्ची यह नगयों का नहीं हमारा है जी तो वहाँ पर आधीय वांति बहुन अगर हम एक मत होकर एक अंदोलन का रूप लेते हैं तो इसके अंदर हम बहुत कुछ कर सकते हैं अंगे था हमारा दिखराव होना तामने दिखाई दे रहा है जी बगना जी एक प्रशन आप से पूछना चाहता हूं जैसा मैंने एक संगतन का नाम लिया विश्व जैन संगतन और इस समय वो अंचन पर बैठे हुएं तीसरा दिन है आज इस विश्व पर कुछ कहना चाहेंगे आप मैं समझता हूँ कि अनित्तम बहुत अप्री मेचो हो गया गोवर्मेंट में जो नोटिफिकेशन के उपर में जारकन सरकार को लिखना है उसमें 17 जनवरी को उन्होंने इसके उपर सुनवाई करने के लिए करिवाई की है और सरकार से और ओम बिड़ला जी काफी इसके आपिस उनको जवाब भी दिया है तो मैं समझता हूँ कि हमें 17 जनवरी तक वेट करना चाहिए था यह थोड़ा सब जल्दी बाजी हो गई उन्तु एक वार अगर हमने अंदोलन चुरू कर दिया तो हमें पीछे नहीं इसना चाहिए हमें सांतिपूर तरीके से बिना आक्र से आंदोलन का रूप जा रहा है और एक हमारा संगटन ने अंशन इस वक्त कर दिया है क्या ये ठीक है ये बगडा जी भी कह रहे थे बगडा जी की वाससे में बिलकुर सहमत हूँ कि जब तक इंजन नहीं हो तब तक किदर हम चले तो जब तक हमारी जो श्वेतांबर चुका प्रारम हो चुका है तो अब तो हमें इसे सपोर्टी करना है पर बिलकुल प्री मैच्वर है थोड़ा सा और रुक करके किया जाना चाहिए था जी जी पहले हम एक नित्रत बनाते हैं उनका निर्दे सांता तब जाकर के ये कार्षक्रम प्रारम किया जाना चाहिए ये प्री मेचियोर एक्ट है बिल्कुल सही ये बात सारे लोग कह रहे हैं और राजकुमार जी ने जिस प्रकार से कहा राजकुमार जी मैं आप से एक बात कहूंगा क्यों बहुत महत्पूर्ण पैनल है ये और अपन कुछ बात को सॉल्व करते हैं बैटके उल जायते नहीं ह यूब बात एक सामने आ रही है बहुत सीधी बात आ रही है शीर सुनेत्र को सीर से बात करनी होगी हम सब अडमिट कर रहे हैं और दूसरी बात जैसे आधरनी प्रदीप जी ने कहा कि सब को लेंगे आप विसल ब्लोवर जो है वो भी क्यों सोच रहे हैं ऐसा कि वह अलग है हम से आपकी बात हमको करेंगे लेकिन आप साथ में बैठिये और साथ में बैठकर एक प्लाटफॉर्म पर डिसकस करके लेट्स टॉप टुगेधर मैं आप से पूछ रहाँ राज कुमार जी क्योंकि आप एक महत्पूर्ण समाज हमारी जैन समाज का अंग है और आपकी संदेश जाए हम जानते हैं आपकी पहुंच शीर स्नेत्रत तक आपकी भी है आपकी हर बास सुनी जाती है हम चाहते हैं कि यहां इस जैन फोकस के कारिकरम से जो बात हो केवल वो एक मात्र बात ना रह जाए हम कुछ करके निकले यहां से आप हमारी मदद किस प्रकार से खर स्टांबर जेन समाज दो पंथों के अंदर बहवाजित हैं एक मूर्ति पूजा और एक स्थानक पर यह सौभाग्य है कि दोनों समाज इस वाले मुद्धे पर पहली बार एक होकर जिस प्रकार से भी आंदोलन कर रहा हैं मैंने पहले भी का थोड़ा बटका हुआ है पर जिस स्थान पर पहुचना पहुच भी जाते हैं तो स्वेतांबर जेन समाज के दोनों सीर्स नेत्तव ऐसा नहीं है कि सीर्स नेत्तव नहीं है इस्तानक समाज का भी सीर्स नेत्तव है और मूर्ति पूजक समाज का भी सीर्स नेत्तव है मैं पूर्ण प्रयास करूँगा कि कि जो दोनो सीड से नह्त्रत हैं देगंबर जैन समझ के सीड से नहत्रत है उनसे बार्ता करें और जो संग्डन आपने बताया है यह संग्डन भास्त में धन्नेबाद का और अन्मोधना का पात्र है कि जिसने हम सोते हुए को जगाया उनको भी साथ लिया जाए और हम सब का मिलकर प्रयास होना चाहिए कि हमारा सी सनेतरत पर हम इतना दवाब बनाएं कि वह दिल्ली के अंदर ये को और अपनी बात को रख पाए जबी हम अपने इस तीर्थ को बचाने के अंदर सफल होंगे अ बहुत भबात देनवाद मैं समझ रहा हूं मेरी बाद पुरदेश में पहुंच रही है जहन फोकस के माद्याम से और यहां पर जो हम लोग सेAmericus के माद्याम से जितने भी छोटे छोटे दल अलग-अलग काम कर रहे हैं, प्लीज आप लोग अपने अपने शीर्स नेतरत के अंतरगत आईए, कोई अपनी तरफ से पहल करने का प्रयास ना करिए, बात बिगड़ रही है, कोई किसी और्गनाइजेशन के नाम से पहुँच रहा है, कोई किस सोच के घटनाक्रम है, मैं वो डिसकस करने वाला हूँ, अभी तक तो आपका एक्शन था, लेकिन रियाक्शन भी आना शुरू हो चुके हैं, जैसे बगड़ा जी अभी बता रहे थे, आधरनी प्रदीप जी, हमने अभी देखा, कि पिछले 25 दिसंबर को ही, परवत पर सैक पल पहने थे, लेकिन जा रहे थे, लेकिन एक बात में जो पॉजिटिव कहना चाहूंगा, एक्जाजरेट ना करें, जब आपकी टौके आई, उन्होंने चपले उतारी अपनी, और टौकों पर आप जैसा आप कर रहे थे, मैंने वीडियो देख रहा था, वो भी ढोग दे आलीत आना हो, चाहें हम सम्मेथ शिकर हैं, चाहें गिरनार हैं, हम गिरे हुए हैं, एक मिजोरिटी समाज से, हमें, मैं मेरे को अभी डिस्टिबंस आ रहा है, क्योंकि कॉलर हमें बुला रहे हैं, और हमारे बीच में आ चुके हैं, श्री अनिल जैन जी, नाकपुर, अनिल सुन रहे होंगे, जो इस पैनल के माद्यम से हम यहां पर बात करने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पैनल का मानना है कि यह आंदोलन भटकाव की ओर जा रहा है, अगर इस तरह से हम करते रहे, तो पूरी तरह से आंदोलन भटक जाएगा, और इस पैनल में अभी अभ है कि शीर्स लोगों को हमारे सभी समाज के लोगों को मिल कर जाना होगा, इस विशे को आगे बढ़ाते हुए, आप क्यों ले जा रहा हूँ, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं कम सब्दों में आपको सिर्फ ये कहना चाहेता हूँ, कि हमारे इतने पबत्रती छेत्र, सम्मेश शिकर जी के लिए, हम वो इस्तिती पैदा नहीं कर पा रहे हैं, जो हम पूरी समाज ने समतारा में मिल के जीए, इसका हम को हमेशा हर जगए देखना है, मैं कई सहरों मे गया हूं इस बात को लेके, जी, ठीक ना जी, जी, कहीं कोई अकेले लड़ रहा, कहीं कोई अकेले लड़ रहा, कहीं अठारा का बंद हो रहा, कहीं इकीस का बंद हो रहा, कहीं दसका आपनी अपनी तारी को, बिलकुल, बिलकुल, इससे क्या हो रहा है, गवर्नमेंट की तो सबसे पहले तो मैं हमारे जो डिवेट सुन रहे हैं, उंसे निभी दन करूंगा, और जो सबस्थाथ पहले हैं, इसकथ के बो लाएने याद करें, ना हम देगंबर, ना शेतामबर, हम जैन हैं, जैन जनुन हैं, जॉन हम अपनाएंगे, बॉट बढ़िया, जी, तो सबसे पहले हमको इसमें एक तागा प्रिश्ण करना होगा, उसके बाद ही हमारा कोई भी आंदोलन किसी से भी मिलना जुलना या पन देना साथ तक रहेगा, जी, साथु संतों को भी इसमें एक होना पड़ेगा, एक ही मंच में आना पड़ेगा, जी, हमको अपने एगो छोड़ने पड़ेंगे, उसमें एक साथ आके, अपने अपने एगो छोड़के, संतारा जैसे इस्तिती जब तक नहीं आती है, जब तक सरकार हिलती नहीं है, बहुत बढ़ी है जी बिलकुल बिलकुल बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी वही कह रहे हैं जो हम सब यहां पर बात को कहना चाह रहे हैं कि जिस तरह से संथारा पर अपन समने मिलकर एक लड़ाई लड़ी थी बहुत शांती पूर्वक धंसे बहुत सोबर धंसे जिसको हुआ क्या और उसका पूरा असर हुआ और हम लोग संथारा में जीते यह बिलकुल सही है जो बात हम भी यहां कह रहे हैं कि इस बिखराव की वज़े से सरकारे भी मज़े ले रही हैं और हमें जब तक एकता नहीं आएगी हम आगे नहीं पड़ पाएंगे तो इस पैनल के म तो क्या किसी को आप अपने छेत्र में आने से रोक देंगे तो पहले तो बाइक वालों को रोका जाए दूसरा मेरा कहना उसके लिए चाहे तुस्तरकार और चाहे अबादी जो कमेटी आए शिद्या मरवादे प्रारम में कुछ शिद्या मरवादे तो उसे बाइक वाले अपने ताइब लग जाए ठीक है ठीक है दूसरे यह जो जाने का मना नहीं है परन्तों मास मद्रा दारू चिगरेट बीडी तमाकू इनका सेवन नहीं करें त्योंकि हमारे जो चेत्र की पव प्रेवार राजनितिक रूप से भी बहुत जुड़ा हुआ है सरकार से भी बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है मैं इस विशे को आप पर इसलिए ले जा रहा हूँ क्योंकि यहां मुझे लीगल के साथ-साथ कानून विवस्ता भी नजर आ रही है और कानून विव प्रेवाले का पाँच भी हो निकाल के फैंक देता है इसके बाद स्कैनर से निकाल के हमें अंदर जाने दिया जाता है और ताजमहल के अंदर एक स्थान है उस स्थान पर जाने के लिए आप जूते चप्पल नहीं पहन सकते अगर आपको वहां जाना है तो उनका एक कवर यहां तो डालिया जूते चप्पल उतारिये तो जब हम यही सरकार करा रही है कोई दूसरा नहीं करा रहा है यह सारा फॉलू यहां करा रहेcoat या फिर ही तीर्तों पर जाते हैं वहां के जो नियम अवली अस नियम अवली के अंतरगत जाते हैं अगर किसी तीर्ते में हम न इस शिकर में लचर हैं कि हम कहते हैं और वो नाराज हो जाते हैं और आज जैसा हमने सुना कि वहां से भी काउंटर रियक्शन आना शुरू हो गए आप इस विशे पर क्या कहेंगे देखिए मनुझ जी हम बार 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 बिलेम कर रहे हैं कभी राज सरकार पर कर रहे हैं कभी सरकार पूरी तरह से जैन समाज के किसी भी तीर्थ छेत्र की सुरच्छा के लिए संकल्पित है और हमारी बात वहां तक सई ढंग से नहीं पहुंच पा रही है। इसी प्रकार से जारकन सरकार से तो हमारे कई प्रतिनिदी मंदल बरावर मुख मंत्री जी से मिले हैं लेकिन कैन सरकार में हमारे प्रतिनिदी मंदल ग्रह मंत्री जी से और माननिय प्रधान मंत्री जी से अभी तक नहीं मिल पाए हैं जब तक माननिय ग्रह मंत्री जी और प्र तरीके से नहीं डालेंगे, तब तक इस चीज का समाधान कैसे प्राप्ट होगा, ठीक है, दूसरी बात ये है, कि आपने बड़ा अच्छा मुद्दा उठाया, कि कई जगों पर हम लोग जाते हैं, कई धर्मों की लोगों में जाते हैं, वहाँ पर सारी विवस्ता हैं, की विवस्ता है, आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की विवस्ता है, तो वो उस विवस्ता को कर रही है, क्योंकि हमारा पहाड जो है, एसाई में नहीं है, नेश्टनल मॉनूमेंट नहीं है, यह हमारा धार में किस तल है, और आदर्ने, मैं आपको थोड़ा सा एक रिषब जी, स्वागत है आपका इस कारिक्रम में, इस रिषाब जी, इस विशेप पर आप कुछ कहना चाहेंगे, एस सम्मेश शिकर के बारे में, जी, बिलकुल हम बात कर रहे हैं, सम्मेश शिकर, और किस तरह से उलज गया है, मुद्दा, उस विशेप बात कर रहा है यह पैनल पर और इसको कैसे अब सुलजाया जाए अलग-अलग छोटे-छोटे पॉकिट्स में हम बात कर रहे हैं आप क्या कहना चाहेंगे देखिए समय सिखर वर्सों से हमारा है और हमारा ही रहना चाहिए जी सवाल यह उता है तो वह कहीं मिसिंग हो गया है आज भी आपको साथ मालूम है कि नहीं आज भी समय सिखर में थोड़ा सा जी बिल्कुल इस बात में बबाल हुआ है और केस बढ़ गया है जी सूचना आई है बिल्कुल सही है अब हाँ मेरा तो वहाँ लाइव चल रहा था मैं देखा वहाँ पे अपने जेन नहीं कुछ फुड़ी सी मगजबारी करी जो भी करा किसी बच्चे के साथ जी बिल्कुल और उसका उन लोगों ने इस्थानिक लोगों ने बहुत बड़ा उसका वी इसू बना दिया और हमारा नहीं होगा यह दुनिया वर्षे जेन की विरुद में करा है जी मेरा यही है कि आप सभी हम सभी बेट कर जी सरकार को जुकाने के लिए हमें एक्टा भी बतानी पड़ेगी सरकार आज हमारा इतना बड़ा मुद्दा है इतने संग्ठन है हमारे जेन के उसके जी पैनल पर हमारे बीच में च्वेतांबर जेन मूर्ती पूजक संग से राजकुमार जी है दिगंबर समास से आदरनी प्रदीब जेन जी पी एंसी है श्री जितेंद्र जेन जी हैं जी ओके सभी को मेरा जादर जेंज मैं यह दिखी सभी बड़े बड़े लोग हैं सिद्ध छेत्र है जो हमारे लिए जान से भी प्यारा है तो हमको इसके अंदर पूरी ताकत से लेकिन एक योजना बद्री से आज सरकार को हमको हमारे ढंग से हम कहीं भी कुछ भी करेंगे क्योंकि मुझे याद है जब यह परवल सागर जी को करुन सागर यहां पे गिरनार तो एक टॉपर ढंग से हम अगर हम सरकार को बोलेंगे तो सरकार मानेगी लेकिन हमारा प्रेजेंटेशन जो है प्रॉपर वे में नहीं है हम उनको अपनी बात की गंबिड़ता है हम हमारी स्रद्धा भावना नहीं बता पा रहें जी सभी पूरे देश में रोज है पूरे हमारी बात नहीं मानी बिलकुई बहुत बहुत बढ़िया जो परिश्टिती बिगड़ी है उसको सुदारने की बहुत जरूत है जी ठांक यू बेरे माच धन्यवाद बहुत बहुत आपने बहुत सही एहम बात कही चलिएगा समय भी मेरा कह रहा है कि इस प्रोग्राम को मै wind up की और हूँ आदरनी प्रदीप जी आप अपनी बात कह रहे थे पूरी करिएगा फिर इसको हम समापन की और चलेंगे बेरा जाओ ग जो एक बात और मैं कहना चाहूंगा छोटी छोटी नदियां पर बाद बनाये क कोई भी बना देगा लेकिन समद्र पर बांद नहीं बनाया जा सकता है यह सारी यह नाम के समान हैं ये सब जाकर एक बड़े से महा सागर में मिलें और महा सागर पर इसका सार्थक रिजल्ट जब ही निकलेगा जब हम केंदर सरकार के भी लोगों के जो सीर्स पर बैठे हुए लोग है उन तक अपनी बात तरीके से पहुंचाएंगे तो चुकि सरकार का इसमें कोई नुकसान नहीं हो रहा है जी मिल्कुल कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है कोई ऐस का फानेंसियल लॉस गवर्मेंट को नहीं है कि जिसमें उनको बहुत ज्यादा दिक्कत हो उनके लिए एक बहुत मामुली सी बात है एक लाइन को अठाना है बस बिल्कुल तो हमें सीस नित्वत के साब साथ मिलकर हमारे जितने भी आंदोलनकारी लोग हैं संस्ता हैं जो अ सानमंती जीव से हमें मिलना चाहिए और यह समस्या का समाधान जरूर निकल के आएगा बहुत-बहुत धन्यवाद लास्ट वर्ड्स राजकुमार जी लास्ट फिनिशिंग लाइन आपसे क्या कहना चाहेंगे बस खतम कर रहा है इस प्रोग्राम को चलते-चलते मनोजी मैं अंत में कंक्लूजन में यही कहूंगा जैसा भी भाई सामने भी कहा कि हमें अपनी बात को सीर्स नेतरत्व के माध्यम से केंद्र और राज्य सरकार के सीर्स नेतरत तक पहुँचानी है और हम सबका दायत्व है हम जितने परमात्मा महावीर के अन्यवाई जेन धर्म के अन सभी हमारे जो अलग अलग समाज हैा उन लेकर के सीर्स नेतरत्व से मिलेगा तो निश्यती इसका समाधान निकले आए गा मैं तुम्हें यही कहते हुए आप सबसे आशा रखता हूं कि आप अपने माध्यम से अपने सीर्स नेतरत पर दबाब बनाएं सीर्स नेतरत एक जं पूरी समाज देश की उनकी ओर टकटकी लागा करके देख रही है कि उनका निर्देश क्या होगा जब उनसे पर आप नहीं हो रहा है तो इन छोट-छोटे समधाय के रूप में अपना आक्रोश ब्यक्त कर रहे हैं तो जनता तो आक्रोश से तो चुकी है आंदोलन तो प्रार सब्सक्राइब करने के लिए हमारे सीर्थ स्नेत्रत को अपनी जिम्मेदारी को समझना चाहिए ऐसा नहों कि यह सरकार प्रज्वाक्रों से वह सीर्थ करती हो जाए तो उन लोग को एक जुटो करके जल्दी से जल्दी इस पर कोई नकोई कारक्रम बनाना चाहिए और माननी प्रदान मंत्री जी माननी ग्रह मंत्री जी तक अपनी बात पहुंचानी चाहिए और यह निश्चित है अगर हमने सही तरीके से अपना प्रिप्रिंटेशन उनके समख्ष रख लिया तो हमारी समस्या का स्वाधान पोजिटिव होगा बहुत बहुत धन्यवाद सातियों जो बात हमारी यहां पर हुआ हम्에 लग रहा है कही नहीं हमारे खाल और पहुझत सबसे पहले पूरे देश में इस अंदोलन को अलगलग तरीके से करना भी से से ही बात करनी होगी और यहां पर बैठे पैनल के सरस्य ने अपनी अपनी स्थर पर यह वाइदा भी किया कि आज के इस कारिक्वन के बाद वह भी यही प्रयास करने वाले हैं कि शीर्स नेत्रत को एक जुट होकर दिगंबर शेतंबर हमारे सारे बड़े साधूजन हमारे साधूजनों से भी हाद जोड़कर निवेदन हैं आपको भी पूरी तरह से सोच समझ कर इस विशह पर बोलना है क्योंकि आप हमारे भगवंत समान हैं आपके मुख से ए होगा विशह अगर कहीं भी अधूरा हो तो जान ले तवीस विशह पर बोले क्योंकि हमारे हां जैन समाज ने मैं गुरू को सर्वोपर इमाना है आप जो कह देते हैं तो पूरी समाज खड़ी हो जाती है आप जो करवा देते हैं कर सकती हैं और करेंगे लेकिन आपको इस सब के साथ को साथ लेकर चलना है शीर सनेतरत को भी सादू समाज को सायमित हो कर बताते हुए सारी बात बतानी चाहिए और आगे हमें इसी प्रकार से बढ़ना चाहिए और मैं एक बार फिर से अपने साथी विशुजेन संगटन को कहूंगा आपका आंदोलन बहुत खुबसूरत रूप से चलाए जो विसल ब्लोइंग आपने की है वो गजब का काम कर गई है यो आप डन वंडरफुल धन्यवाद के पातर है हमारा विनम्र अनरोध है अब आपको अपना अंशन कुछ दिन के लिए स्थगित कर देना चाहिए और शीर्ष ने तरत्व जैसा प्रदीप जी ने वाइदा किया है कि जो भी बात करेंगे आपको लेकर करेंगे आपकी बात को समझ के करेंगे कोई इगो नहीं है यह विश्य सम्मेच शिकर का है हम बान रहे हैं आपकी सारी बात मान रहे है लेकिन मिलकर करना होगा हमारा आपसे भी निवेदन है विश्य जैन संगटन अगर हमारी आवाज सुन रहा है तो आप अपना अंशन को त्यागिए अंदोलन आपके साथ है अंदोलन के साथ आप है मैं अपने दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद दूँगा कि आज की इस जैन फोकस की सम्मेच शिकर संगराम की इस कारिकर में आप साथ बने रहे और बहुत बहुत धन्यवाद अपने पैनल को जो बहुत कीमती समय मुझे मालू में उनको बहुत बहुत धन्यवाद सभी को जै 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 जै